नमस्कार दोस्तों, स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है आपके अपने यूट्यूब चैनल SBM में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में। तो अभी तक आपने आपके अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, पास में स्थित बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस कर दें ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें तो इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और दोस्तों साथ शेयर जरूर करें। तो शुरू करते हैं आज के most important question. पहला क्वेश्चन है हमारा, किस जनजाति का उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मीणा जनजाति। मीणा जनजाति राजस्थान में सर्वाधिक सवाई माधोपुर, जयपुर एवं उदयपुर में पाई जाती हैं। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मीणा जाति के धर्म ग्रंथ की रचना किसने की? तो दोस्तों मगन सागर मुनि ने मीणा जाति के धर्म ग्रंथ की रचना की थी। और मीणा जनजाति रामेश्वर तीर्थ को सर्वाधिक पवित्र मानते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आपको याद रखना है। और मीणा मीणाओं की सबसे छोटी इकाई को ढाणी कहा जाता है। देवी देवताओं के बारे में बात करें तो इनके देवता हैं भुज देवता और मीणा जनजाति को पटेल भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत के कितने अन्य राज्यों की सीमा राजस्थान से जुड़ती हैं? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पाँच। पांच राज्य कौन कौन से हैं? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश एवं गुजरात। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कोटा राज्य की नींव रखी है? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है महादेव सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाला झाला री कुंडलिया के लेखक निम्न में से कौन है? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी ईश्वरदास। और जानक लेखक हैं पृथ्वीराज विजय के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नरपति नाला है बीसलदेव रासो के लेखक हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में राजस्थान के एक विधायक का मत मूल्य क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी एक सौ उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में वैट कब लागू किया गया? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक अप्रैल 2006 को। और भारत में लागू किया गया था दोस्तों एक अप्रैल 2005 को। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जिला प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जिलाध्यक्ष जिला प्रशासन का प्रमुख होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
प्राचीन पांडुपोल मंदिर किस जिले में है? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है अलवर। अलवर में हनुमान जी का मंदिर है और अजमेर में ब्रह्मा मंदिर, नौ ग्रहों का मंदिर, जयपुर में है गढ़ गणेश, ताड़केश्वर, गोकुलनाथ, इंदिरा गांधी का मंदिर और दौसा में है मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान में पशु चिकित्सा कॉलेज हैं। ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बीकानेर में पशु चिकित्सा कॉलेज है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है तो आपको याद रखना है कहाँ पे है, बीकानेर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राम स्नेही संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ है? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है option number C Shahpura. Shahpura Bhilwara जिले में स्थित है और राम स्नेही संप्रदाय का एक महोत्सव है फुड डोल महोत्सव, बहुत ही प्रसिद्ध है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और राम स्नेही संप्रदाय के मंदिर राम द्वारा कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चित्तौड़गढ़ का दुर्ग निम्न में से किस राजवंश के शासक द्वारा बनवाया गया? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है सिसोदिया वंश। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान्हड़देव प्रबंध रचना है। ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है Padmanath. Option number A right हो जाएगा। और मोहन नैसी को मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताना का अबुल फजल का और इसे राजस्थान का ग्रेजुएटर भी कहा जाता है। हमीरदेव लेखक है श्रृंगार हार के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के किस आधुनिक स्थान का प्राचीन नाम सत्यपुर था? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सांचौर का नाम सत्यपुर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान में स्थित ताम्र पाषाणिक स्थल आहार की खुदाई किसके नेतृत्व में करवाई गई? ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है H D Sankalia. Next question है, पूर्ण सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ। ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1956 को पूर्ण सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ था। तो ये थे हमारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एवं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।